प्रब्सक्राद वाद खुर्ण प्रवाद बॉलिवट के नवाव यानिकी सेफ अली खान इन दिन उपनी फिल्म लाल कप्तान को लेकर लगातार सुर्ख्यों में बने हुए हैं और तो और वो इन दुनों अपनी फिल्म लाल कप्तान का जम कर प्रमोशन भी कर रही हैं। वहीं हाली में इस फिल्म के प्रमोशन के दौरां सैफ अली खान ने सल्मान को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। दरसल सेफ ने इस दोरां सल्मान और Film Race 3 के बारे में बात की। से प्रमोशिन के दोरां पूछा गया कि हमें अपने और सल्मान खान के रिष्टों के बारे में बताईए और आप दोनों ने फिल्म हम साथ साथ हैं के बात दोबारा साथ काम क्यूं नहीं किया। इस सवाल के जवाब में सैफ ने कहा कि मुझे लगता है कि हमने दोबारा साथ में काम किया है सलमान भाई के साथ काम करने में कोई दिक्कत नहीं है मैं उनकी बहुत इज़त करता हूँ असल में हम लगभग फिल्म रेस 3 में साथ काम करने ही वाले थे ट्रेडियूसर रमेश तोरानिन जी ने जब सल्मान को उस फिल्म में लीड दिया था तो वो मेरे पास भी आये थे उन्होंने मुझे एक रोल दिया था जिससे मैं कनेक्च नहीं कर पाया लेकिन हाँ हम लगभग उस फिल्म में साथ काम कर सकते थे आपको बता दे कि सैफली खान ने फिल्म रेज और उसके सीक्वल रेज 2 में लीड रोल निभाया था लेकिन रेज 3 में सल्मान खान को सैफ की जगा लेने पर फैंस थोड़े हैरान हुए थे रेज फ्रेंचाइजे को सैफली खान के नाम से ही जाना जाता है और उनका रेज 3 में न होना फैंस के लिए हैरान करने वाला था बात करे सैफली खान की आने वाले फिल्मों की तो 18 अप्टूबर को उनकी फिल्म लाल कप्तान रिलीज होने वाली है इस फिल्म के बाद वो तब्बू के साथ जवानी जानेमन, अजी देवगन के साथ ताना जीदा अंसंग वोरियर और फातीमा सुना शेक के साथ फिल्म बूत पुलिस में नज़र आएंगे विसे आप सेफ और सल्मान को साथ में काम करते हुए देखना चाहते हैं या नहीं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बॉलिवुड से जुड़ी खबरों को जानने के लिए आप बने रहें हमारे साथ करते हुए झाल पर देखने के लिए बत्मान झाल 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 झाल